तो दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल career point और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएं।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। career point में आप सभी का स्वागत है। मैं अंशुल आज आपके लिए लेकर आया हूं daily current affairs का लेक्चर। आज हम पढ़ने वाले हैं ग्यारह जून की current affairs. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बार देख लेते हैं कि आज की हेडलाइंस क्या हैं। तो आज की हेडलाइंस में पहली हेडलाइन है कि जो स्टेट गवर्नमेंट को सेंट्रल गवर्नमेंट ने चार हज़ार करोड़ अलॉट किए हैं, जो पर ड्रॉप मोर क्रॉप जो एक योजना लाई गई है सरकार के द्वारा, उसके लिए किए गए हैं। और जो एम एच आर डी है उसने फिट इंडिया के साथ कोलेबोरेशन करके के जो दस इंडिजिनियस स्पोर्ट्स हैं इंडिया के, उनको प्रमोट करने के लिए एक सीरीज़ ऑफ फिल्म्स बनाई, स्पेशल फिल्म्स बनाई जाएंगी, जो कि आठ जून से लेकर के उन्नीस जून तक दिखाई जाएंगी। और नेक्स्ट है एशियन डेवलपमेंट बैंक से रिलेटेड न्यूज़। इसमें क्या कह रहा है कि इन्होंने एक आठ मेंबर का पैनल बनाया है ताकि जो स्पीडी रिकवरी हो सके कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स की, जो साउथ ईस्ट एशिया है उसमें। तो इसके लिए इन्होंने एक आठ मेंबर का पैनल बनाया है। नेक्स्ट न्यूज़ है इंडिया सेकंड नेशन बन चुका है कॉन्टैक्ट फ्री ए टी एम जो कैश विड्रॉल है उसको लाने के लिए। इसके लिए जो एमपेज पेमेंट सिस्टम है उसने पार्टनरशिप की है मास्टर कार्ड के साथ। नेक्स्ट है जो point of sale devices solution है उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए अफ्रीका में क्या किया गया है, promoted by the partnership between e Paisa जो इंडिया की एक कंपनी है उसने जो फर्स्ट अलायंस बैंक है अफ्रीका का उसके साथ पार्टनरशिप की है ताकि जो पी ओ एस सॉल्यूशन है वो एक लाया जा सके वहाँ पे अफ्रीका में। नेक्स्ट हेडलाइन है जो जी एस जी किशन रेड्डी है, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट है होम अफेयर्स, उनको चेयरमैन बनाया गया है एक नए पैनल के लिए जो कि जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके वेलफेयर के लिए बनाया गया है। नेक्स्ट है जो गार्गो इंटरनेशनल है उन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है सोनू सूद को इन it's T V C. तो नेक्स्ट है भारतीय इंटरनेशनल यानी कि जो भारतीय एयरटेल है हमारे यहाँ पे एयरटेल के नाम से जिसको जानते हैं, उन्होंने सिंगापुर की जो उनकी ब्रांच है उसने additional six point three percent stake ले लिया है रोबी एक्जियाटा में from N T T Docomo. N T T Docomo से इन्होंने शेयर खरीद लिया है इतना। नेक्स्ट न्यूज़ है G R S C deliver fifth and final ship in F P V series. तो उन्होंने आई सी जी एस जो कनकलता बरुआ है उसको डिलीवर कर दिया है to the Seychelles coast guard को। For the first time in human history French astronomers witness signs of planet birth. तो प्लेनेट के बर्थ, जैसे कि आपको प्लेनेट कैसे बर्थ होता है, प्लेनेट का कैसा जन्म होता है, तो उसके बारे में इन्होंने पिक्चर्स वगैरह जो फर्स्ट टाइम हिस्ट्री में इन्होंने ली हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है जो पियरे नकुरुनजिंजा है प्रेसिडेंट ऑफ बुरुंडी, उनका देहांत हो गया है पचपन साल की उम्र में। तो अभी एक एक न्यूज़ कर को न्यूज़ को हम ध्यान से देखेंगे। तो पहली न्यूज़ क्या है, चार हज़ार करोड़ का एलोकेशन हुआ है स्टेट गवर्नमेंट्स को under the per drop more crop component of P M K S Y for financial year twenty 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 one. तो जो department of agriculture and cooperation है, फार्मर्स वेलफेयर है, उन्होंने एलोकेट कर दिया है चार हज़ार करोड़ स्टेट गवर्नमेंट्स को under P M K S Y यानी प्रधानमंत्री किसान समृद्धि योजना पर ड्रॉप मोर क्रॉप योजना है जो उसके अंतर्गत जो इनका फोकस रहेगा मेनली जो वाटर है उसको फार्म लेवल पे लाने के लिए और उसका इफेक्टिव यूज़ करने के लिए जो माइक्रो इरिगेशन टेक्निक्स हैं जैसे कि ड्रिप सिस्टम हो गया या स्प्रिंकल सिस्टम हो गया, उनको ज़्यादा बढ़ावा दिया जा सके। तो इसके लिए इन्होंने एक योजना तैयार की है जिसका मतलब है पर ड्रॉप मोर क्रॉप जो योजना है। तो माइक्रो जो इरिगेशन फंड है उसमें इन्होंने पाँच हज़ार करोड़ क्रिएट कर दिए हैं, किसके द्वारा, नाबार्ड के द्वारा किए गए हैं, National Bank of Agriculture and Rural Development. तो इसने पाँच हज़ार करोड़ का जो माइक्रो इरिगेशन फंड है वो भी एक बना दिया गया है। तो जो पी एम के एस वाई है उसके बारे में जान लेते हैं। तो जो जो प्रधानमंत्री किसान समृद्धि योजना है वो क्या है कि स्कीम इसको एक जून जुलाई दो हज़ार पंद्रह को फॉर्मुलेट किया गया था और इसमें क्या है कि जो पचास हज़ार करोड़ का पाँच साल में एक आउटले तैयार किया गया था जिसमें कि जो वाटर कवरेज है इरिगेशन के लिए जो हर खेत को पानी और improving water use efficiency aiming at more crop per drop, यानी कि हर खेत को के तरफ पानी पहुंचाने के लिए और हर बूंद हर एक बूंद को उपयोग करके ज़्यादा से ज़्यादा भाई थोड़े से थोड़ा पानी यूज़ करके ज़्यादा से ज़्यादा फसल बनाई जा सके, फसल उगाई जा सके, इसके लिए जो प्रधान प्रधानमंत्री किसान समृद्धि योजना है वो लॉन्च की गई है। तो इसमें जो about D A C and F W ये क्या था, Department of Agriculture Cooperation and Farmers Welfare. तो ये Department of Agriculture Cooperation and Farmer Welfare है। इसमें सेक्रेटरी कौन है, संजय अग्रवाल है और हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। तो चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट न्यूज़ है Ministry of Human Resource and Develop Human Resource Development के और फिट इंडिया के बीच में कोलेबोरेशन हुआ है। एक सीरीज ऑफ स्पेशल फिल्म्स बनाई जाएंगी टू प्रमोट जो दस इंडिजीनियस स्पोर्ट्स हैं जो कि इंडिया में ही आविष्कार हुआ जिनका, तो उनको बढ़ावा देने के लिए एक फिल्म की सीरीज बनाई जाएगी जो दो, दो, दस जून दो हज़ार बीस को इन्होंने अनाउंसमेंट किया। जो डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन है and literacy and under Ministry of Human Resource Development has collaborated, किसके साथ कोलेबोरेट किया है इन्होंने, फिट इंडिया जो flagship programme for sports ministry है उसने एक भारत श्रेष्ठ भारत के जो इनका इनिशिएटिव है उसके अंतर्गत एक series of film special films बनाई जाएंगी जो टेन इंडिजीनियस स्पोर्ट्स हैं ऑफ इंडिया उसको प्रमोट करने के लिए। तो इस सीरीज़ का एम रहेगा कि जो अवेयरनेस है उसको फैलाई जा सके कि भी जो इंडिजिनियस गेम्स जो कि इंडिया ने ही जो इनको आविष्कार किया है, इंडिया ने ही जिन जिन गेम्स को आविष्कार किया है उनको उनके लिए अवेयरनेस फैलाई जा सके लोगों के बीच में। और जो कल्चर है हमारा, जहाँ से जैसे कि पुराने जो लोग थे हमारे जो पूर्वज थे उन्होंने इन गेम्स का आविष्कार किया था, तो ये हमारा एक कल्चर की तरह होता है। तो कल्चर और हेरिटेज को अपने रिस्पेक्टिव स्टेट्स में, हर स्टेट में अलग अलग तरह के गेम्स होते हैं, अलग अलग तरह का कल्चर होता है, तो उसको प्रिजर्व करने के लिए एक तरह से लोगों के बीच में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये सीरीज़ ऑफ टेन जो फिल्म्स है वो प्रमोट की जाएंगी।
तो इसके की पॉइंट्स क्या हैं कि जो टेन इंडिजीनियस स्पोर्ट्स हैं वो कौन से कौन से हो गए? खो खो हो गया, गटका हो गया, गतका हो गया, कलरी पेटू हो गया, मलखम्ब हो गया, थांगसा हो गया, थांगता हो गया, सके, kabaddi, roll ball, tug of war और शूटिंग बॉल। तो ये सारे गेम्स जो दस के दस गेम हैं ये इसमें शामिल हैं, जो दस इंडिजीनियस स्पोर्ट्स कवर्ड हैं वो। और इसमें जो जो दस एपिसोड दिखाए जाएंगे वो जून आठ से लेकर के जून उन्नीस तक के बीच में दिखाए जाएंगे, Monday to Friday at ग्यारह A M on Fit India YouTube page and M H R D digital platforms. तो ये इसमें स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड की जाएगी जो एथलीट्स हैं इन गेम्स के, जो आगे मतलब इनको ताकि प्रोत्साहन मिल सके इन गेम्स को, तो इसलिए इनको स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड की जाएगी जो एथलीट्स इस गेम गेम से रिलेट करते हैं। इस इनिशिएटिव का पर्पज़ है कि जो एफर्ट हो सके जो यंग इंडियंस है जो showcase the rich heritage of our indigenous games. तो आजकल का जो युवा है वो ज़्यादातर गेम्स की तरफ ना भाग करके ज़्यादातर फ़ोन टेक्नोलॉजी की तरफ भाग रहा है, तो उसको गेम्स की तरफ ले जाने के लिए और जो हमारा कल्चर है, हेरिटेज है, उसके बारे में उसको अवेयर करने के लिए, उन उसको वहाँ तक पहुँचाने के लिए क्या करना है, ये एक इनिशिएटिव लिया गया है।
तो अभी Ministry of Human Resource Development के बारे में जान लेते हैं। इनके यूनियन मिनिस्टर हैं रमेश पोखरियाल निशांक और मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं Sanjay Dhotre. About Fit India movement, इसको लॉन्च किया गया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को। It is a nation wide campaign which aims to encourage physical activity की तरफ ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए लोगों को, जो यंग जनरेशन है और जो एवरीडे लाइफ है, एवरीडे लाइफ में स्पोर्ट्स का महत्व उनको बताने के लिए, फिजिकल एक्टिविटी का महत्व बताने के लिए इसका लॉन्च किया गया था उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को by our prime minister prime minister Narendra Modi. तो नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ क्या है? नेक्स्ट न्यूज़ है एशियन डेवलपमेंट बैंक से रिलेटेड। उन्होंने एक आठ मेंबर का हाई लेवल पैनल बनाया है, जो लीडिंग एक्सपर्ट्स हैं इस फील्ड में, इकोनॉमिक्स में, फाइनेंस में, हेल्थ में, उनको लेकर के एक आठ मेंबर का पैनल बनाया गया है। किसके द्वारा? जो moderated by A D B vice president. तो A D B vice president कौन है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, वो है अहमद एम सैयद। जो मिनिस्टर्स हैं और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स हैं और अदर जो सीनियर ऑफिशियल हैं जो गवर्नमेंट्स के हर जो जो देश इस एशियन डेवलपमेंट बैंक से जुड़े हुए हैं, तो उनको एक सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जा सके ताकि जो साउथ एशियन जो देश हैं उनकी इकोनॉमिक्स इकोनॉमीज में भी अपना एक बूस्टअप हो सके और जो कोविड नाइन्टीन है उससे कि किस तरह से रिकवर कर सकते हैं कंट्रीज़, उनका इकोनॉमिक सिचुएशन जो है वो कैसे रिकवर कर सकती हैं, तो उसके बारे में इन्होंने जो एक आठ मेंबर का हाई लेवल पैनल बनाया गया है। तो it is to be noted that A D B has allocated बीस मिलियन बीस बिलियन डॉलर, तो जो बीस बिलियन यू एस डॉलर है उसको वो अलॉट किए गए हैं ताकि जो अड़सठ मेंबर हैं जो इसमें एशियन डेवलपमेंट बैंक में उनको हेल्प किया जा सके, जो जो लॉकडाउन की वजह से जो इकोनॉमी का असर पड़ा है कोविड नाइन्टीन की वजह से जो लॉकडाउन हुआ था उसकी वजह से जो असर हमारी इकोनॉमी पर पड़ा है, हर देश की इकोनॉमी पर जो भी अड़सठ मेंबर है इसमें, तो उनको रिकवर करने के लिए और अपनी जो इकोनॉमी है उसको रिबूट करने के लिए ये अड़सठ अड़सठ सॉरी बीस बिलियन यू एस डॉलर का क्या दिया गया है, लोन दिया गया है, जो रिस्पॉन्स दिया गया है ए डी बी के द्वारा। तो ए डी बी का देखते थे, ए डी बी का हेडक्वार्टर है मंडलयोंग फिलीपींस में और प्रेसिडेंट हैं मसात मसात्सुगा असाकावा। और इसके जो वाइस प्रेसिडेंट का नाम भी आपको ध्यान रखना चाहिए, इसका नाम है अहमद एम सैयद और प्रेसिडेंट इसके मसात्सुगा असाकावा। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है इंडिया के जो सेकंड नेशन बन चुका है जिसमें कॉन्टैक्ट फ्री ए टी एम जो कैश विड्रॉल है उसको एक्टिव कर दिया गया है। और जो एमपेज पेमेंट सिस्टम है उन्होंने पार्टनरशिप किसके साथ की है, मास्टर के साथ साथ तो उन्होंने पार्टनरशिप की है मास्टर कार्ड के साथ ताकि इस जो इनिशिएटिव लिया है नया उसको एक अच्छे से इम्प्लीमेंट किया जा सके। तो जो कार्डलेस ए टी एम होगा, ऑटोमेटिक टेलर मशीन होता है ए टी एम की फॉर्म, ये आपको ध्यान देना चाहिए। तो उस उसमें वो इनेबल यूज़र को withdraw their money just by scanning एक Q R code on the mobile phone. जैसे कि आप अभी देखते हैं कि आप जाते हैं कहीं तो यू पी आई से पेमेंट करते वक्त आप किसी जैसे शॉप है तो वहाँ पे अगर क्यू आर कोड को स्कैन करते हैं तो उसमें डायरेक्ट उसका जो इन्फॉर्मेशन वगैरह है कि भी इस पे इस अकाउंट पे ये पैसे जाने वाले हैं, तो उसकी डिटेल्स आपके पास आ जाती है। तो उसी तरह से आगे होगा कि ए टी एम में एक कोड आ जाएगा, आपको सिर्फ उसको कोड को मोबाइल में स्कैन करना है, जिस नंबर से आपका जैसे बैंक अकाउंट जुड़ा हुआ है तो उसी नंबर से आपको ये स्कैन करना है तो और आपके जो कैश है वो विदड्रॉ हो जाएगा। तो it should be note that M P C mPage जो एमपेज पेमेंट सिस्टम है उन्होंने क्या किया है कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उससे एक नेशनल पेमेंट सिस्टम है जो उसको उसके थ्रू ऑथराइज ऑथराइज्ड करवा दिया गया है। तो जो अर्लियर है जो A G S Transact Technology Limited है उन्होंने एक टचलेस सॉल्यूशन निकाला था कैश विड्रॉल के लिए एट ए टी एम्स, उन्होंने भी ये क्यू आर कोड का ही इस्तेमाल किया था। तो A G S Transact Technology Limited ने ये पहले डेवलप किया था टचलेस सॉल्यूशन। तो अभी एमपेज इसके बारे में जान लेते हैं। एमपेज क्या है, एक फाउंडर फाउंडर और चेयरमैन इनके कौन है, सी ई ओ, फाउंडर एंड सी ई ओ है इसके रवि राजगोपालन राजगोपालन और इनका हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। जो ए जी एस ट्रांजैक्ट टेक्नोलॉजी हैं उनके चेयरमैन एम डी हैं रवि बी गोयल और हेडक्वार्टर उनका मुंबई में है। अभी मास्टर कार्ड के बारे में जान लेते हैं क्योंकि मास्टर कार्ड का भी नाम आ रहा है इसमें, तो मास्टर कार्ड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मास्टर कार्ड के हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यू एस में और president and C E O current में चल रहे हैं उनके अजय पाल सिंह बांगा। लेकिन ये न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी अपॉइंटमेंट इनकी नेक्स्ट अपॉइंटमेंट हो चुकी है माइकल मेबैक की, जो कि अजय बांगा को टेक ओवर करेंगे जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। तो अभी जो नेक्स्ट है जो ई पैसा है उसने एंटर किया है एक partnership with First Alliance Bank. First Alliance Bank है ये जाम्बिया में, तो उनके साथ एक एग्रीमेंट किया है to provide mobile point of sales solution to small and medium enterprise and other businesses. तो जो पॉइंट ऑफ सेल डिवाइसेस हैं, जैसे कि आपको पता होगा पेट्रोल पंप वगैरह पे या कहीं भी बड़ी बड़ी शॉप्स में जाते हैं तो वहाँ पे पी ओ एस से पेमेंट ली जाती है ताकि आपको कैश, अगर आपके पास कैश नहीं है तो आप पी ओ एस से पे करते हैं पे सके पे कर सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया है, ई पैसा ने फर्स्ट अलायंस बैंक के साथ पार्टनरशिप किया ताकि जो mobile point of sale devices हैं, सॉल्यूशन है, यानी कि जो मतलब चलते फिरते एक तरह से सॉल्यूशन है कि भी आप कहीं भी जाएँ तो वहाँ पे आप अपना जो पी ओ एस डिवाइस है उससे क्या कर सकते हैं, पेमेंट वगैरह ले सकते हैं, पेमेंट दे सकते हैं। तो ये मेनली जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज हैं और जो बिजनेसेस हैं उनके लिए क्या किया गया है, एक्टिवेट किया गया है।
तो ई पैसा क्या होगा, सॉल्यूशन प्रोवाइडर होगा फर्स्ट अलायंस बैंक को, which will further provide it to the businesses across Zambia. तो ई पैसा फर्स्ट अलायंस बैंक को अपना ये सॉल्यूशन प्रोवाइड करेगा जो पी ओ एस सॉल्यूशन है। और जो जाम्बिया का जो बैंक है ये फर्स्ट अलायंस बैंक, ये जो वहाँ के बिजनेसमैन है वहाँ पे क्या करेगा, इसको आगे फर्दर प्रोवाइड करवाएगा। The focus of the partnership for F A B First Alliance Bank is to empower all businesses with P O S solution. जैसे कि आपको अभी पता होगा कि हमारे देश में भी लगभग सभी जो छोटे मोटे बिजनेस हैं, छोटे हैं बड़े हैं, वहाँ पे अगर मान लो पेमेंट लेनी है तो वो ज़्यादातर ऑनलाइन पेमेंट ही एक्सेप्ट करते हैं। जो जो पेट्रोल पंप वगैरह हैं वहाँ पे तो ज़्यादातर जो पी ओ एस डिवाइस है वहाँ से ही पेमेंट एक्सेप्ट की जाती है। तो उससे क्या होगा कि जो बिजनेस है उसमें बढ़ोतरी होगी और जो कैश की अगर किसी के पास प्रॉब्लम है तो कैश की प्रॉब्लम का भी सोल्यूशन निकाला जा सकता है और एक तरह से जो कॉन्टैक्टलेस पेमेंट है उसको बढ़ावा दे सकते हैं। आपको पता होगा अभी कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो उसमें एक कॉन्टैक्टलेस का क्या है कंसेप्ट नया उभर कर आया है कि भी आपको जितना हो सके सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है और कॉन्टैक्टलेस होने की कोशिश करनी है। तो नेक्स्ट न्यूज़ है इसके बारे में, अबाउट ई पैसा के बारे में। ई पैसा क्या एक free multilingual mobile based point of sale app है। मल्टीलिंगुअल का मतलब होगा कि भी जो कई भाषाओं में अवेलेबल होती है। तो ये मोबाइल पे ऐप है इसकी ई पैसा के नाम से। तो उनको क्या है कि जो उन्होंने जो स्मार्टफोन है या टैबलेट आपका, उसको एक कम्प्लीटली बिजनेस मैनेजमेंट सॉल्यूशन के तौर पर उन्होंने कन्वर्ट कर दिया है। इतना इन्होंने क्या कर दिया है, क्रांतिकारी एक, एक ट्रांसफॉर्मेशन ला दिया है। तो इनके सी ई ओ हैं प्रवीण कुमार भंडारी और वाइस प्रेसिडेंट हैं इनके नवीन खन्ना। जो फर्स्ट अलायंस बैंक है ज़ाम्बिया में, उसका चेयरमैन है सन्मुख आर पटेल, मैनेजिंग डायरेक्टर है इंद्र मणि मलिक और जो हेड ऑफिस है इसका है लुसाका ज़ाम्बिया में। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट न्यूज़ है जो ministry of state home affairs के जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट मिनिस्टर हैं वो हैं जी किशन रेड्डी। उन्होंने उनको चेयरमैन बनाया गया है, जो एक नया पैनल बनाया गया था वेलफेयर ऑफ फ्रीडम फाइटर्स के लिए। तो जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर है उन्होंने एक रिकंस्टिट्यूट किया था एक committee to look into the welfare of freedom fighters. तो जो फ्रीडम फाइटर्स स्वतंत्रता सेनानी हैं उनके आफ्टर उनको लुक आफ्टर करने के लिए, उनकी कल्याण के लिए, उनकी देखभाल के लिए एक नया कंस्टिट्यूट की गई थी, कमेटी कंस्टिट्यूट की गई थी। तो उसमें जो जी किशन रेड्डी हैं ministry of state home affairs के, उनको चेयरमैन बनाया गया है और ये नौ मेंबर का एक पैनल होगा। इस पैनल में क्या होगा, गुजरात के दिनाकर भाई देसाई होंगे जो फॉर्मर फॉर्मर कांग्रेस एम एल ए हैं, जिन्होंने नाइनटीन फोर्टी टू की जो क्विट इंडिया मूवमेंट है उसमें पार्टिसिपेट भी किया था। और जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उनके बारे में जान लेते हैं। जो यूनियन होम मिनिस्टर हैं वो है अमित शाह और मिनिस्टर ऑफ स्टेट का नाम आपको पहले पता ही चल चुका है, जी किशन रेड्डी।
नेक्स्ट न्यूज़ है गार्गो इंटरनेशनल से रिलेटेड। उन्होंने क्या किया, सोनू सूद है उसको अपने टी वी सी में क्या एक वो किया है, एम्बेसडर, ब्रांड एम्बेसडर उसको घोषित किया है। तो दस जून को ये घोषणा की है इन्होंने। तो ये गार्गो इंटरनेशनल है, ये दिल्ली बेस्ड लुब्रिकेंट कंपनी है, जैसे कि आपको इंडियन ऑयल का नाम सुना होगा। तो उनका भी जैसे ऐसे लुब्रिकेंट्स वगैरह आते हैं जो बाइक्स वगैरह में, गाड़ी वगैरह में यूज़ होते हैं ताकि इंजन का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छे हो सके। ये एक लुब्रिकेंट बेस्ड कंपनी है। उन्होंने under the R G group जो जिन्होंने सोनू सूद की अपने जो उन्होंने अभी आपको पता होगा कि काफ़ी लोगों की है उन्होंने हेल्प की है, जो मज़दूर हैं, माइग्रेंट मजदूर हैं, उनको अपने घर पे पहुंचाने के लिए बस से, ट्रेन से, वहाँ से उन्होंने अपनी ट्रेन वगैरह की टिकट बुक करवाई, बसेज वगैरह उन्होंने अलॉट की। तो उससे क्या है उनको सपोर्ट किया है। तो इसके लिए उससे खुश होकर के उनके प्रेज करके उन्होंने अपना जो माइग्रेंट्स है और उसके हेल्प के लिए जो टी वी सी है उनकी एक कंपनी है जो लुब्रिकेंट है वो है उसका जो एक प्रोडक्ट, उसके लिए सोनू सूद को क्या बनाया, अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। जो अबाउट गार्गो इंटरनेशनल के बारे में जान लेते हैं। जो गार्गो इंटरनेशनल है वो experienced with the range of automatic and industrial lubricants के लुब्रिकेंट्स की फील्ड में ज़्यादा ही एक्सपीरियंस्ड एक नाम है, कंपनी है। तो इसमें जो लुब्रिकेंट्स हैं, प्रोसेस ऑयल्स हैं या ट्रांसफार्मर ऑयल्स हैं, ग्रीस ग्रीस है, उन सब के ये क्या करते हैं, प्रोडक्ट्स ये तैयार करते हैं। तो ये काफ़ी एक एक्सपीरियंस्ड है और इसमें बहुत सारे रेंज के आइटम्स मिलते हैं जिसमें कि लुब्रिकेंट, प्रोसेस ऑयल वगैरह आ चुके हैं। तो एम डी एम डी कौन है इसके कार्गो इंटरनेशनल के? राजन गोयल हैं। और जो आर के ग्रुप है, आर के ग्रुप के जो जिसकी एक सब्सिडरी है कार्गो इंटरनेशनल, तो आर्गो आर के ग्रुप एक प्रोफेशनली मैनेज्ड ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें business of transmission rubber belts, जो रबर बेल्ट कन्वेयर बेल्ट होगी, आप चलते हो वहाँ पे लिफ्ट वगैरह में चलते हो या फिर जो स्लाइड्स जो सीढ़ियाँ होती हैं ऑटोमेटिक सीढ़ियाँ, उस पर जो भी जो कन्वेयर बेल्ट्स हैं या फिर जो इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पे ऑटोमेटिक तरीके से जो सामान है वो यहाँ एक जगह से दूसरी जगह पे पहुँचाया जाता है, तो उसके लिए कन्वेयर बेल्ट्स का यूज़ किया जाता है। तो इन सब के क्या काम करते हैं, आर के ग्रुप का ये काम है। इनके फाउंडर हैं रोशन लाल गोयल। नेक्स्ट न्यूज़ है भारतीय इंटरनेशनल जो सिंगापुर ब्रांच है, सिंगापुर का वो उसकी लिमिटेड है कंपनी है जो भारतीय एयरटेल की वहाँ पे सब्सिडरी है, उन्होंने छः पॉइंट तीन परसेंट का स्टेक हासिल कर लिया है रॉबी एक्सियाटा में फ्रॉम एन टी टी डोकोमो। तो जो भारतीय एयरटेल है किसकी किसकी सब्सिडरी है उसकी एक Bharti international Singapore P T limited, उन्होंने directly and through its official entities, यानी कि खुद के और अपने जो एफिलिएट्स हैं उनके एंटिटीज़ की हेल्प से जो एक छः पॉइंट तीन परसेंट का स्टेक हासिल कर लिया है रॉबिन रॉबी एक्सियाटा लिमिटेड में, जो बांग्लादेश की एक कंपनी है, from Nippon Telegraph and Telephone Corporation N T T Docomo do do communications over the mobile network. जो मोबाइल नेटवर्क है उसकी जो ब्रांच है डोकोमो की, एन टी टी डोकोमो, इसकी निप्पॉन ये जापान की कंपनी है, तो इसकी जो एंटिटीज है इनसे छः पॉइंट तीन परसेंट का एक स्टेक हासिल कर लिया है, लेकिन अभी तक इसमें ये नहीं बताया गया कि कितने में हासिल किया है। सिर्फ ये पता चला है कि छः पॉइंट तीन परसेंट का जो स्टेक एन टी टी डोकोमो के पास था उसको अभी इसने भारतीय एयरटेल ने खरीद लिया है। This all cash deal will raise the जो बी I S P है उसका स्टेक जो रोबी एक्सिटा में अभी thirty one percent point three हो जाएगा, जो पहले सिक्स ट्वेंटी फाइव परसेंट था। तो इसको अप्रूव कर दिया गया है बांग्लादेश टेलीकॉम रेगुलेटरी कमीशन के द्वारा। तो जो ये डील है ये पूरी तरह से कैश में ली गई है डील। तो इससे क्या होगा कि जो इसका स्टेक है वो पच्चीस परसेंट से बढ़ करके इकतीस पॉइंट तीन परसेंट हो जाएगा। तो रोबी एक्सियाटा लिमिटेड के बारे में जान लेते हैं। इसका हेडक्वार्टर है ढाका बांग्लादेश में और इनके M D and C E O हैं मेहताब उद्दीन अहमद। जो एन टी टी डोकोमो है ये टोक्यो जापान से हेडक्वार्टर्ड है और इनके प्रेसिडेंट हैं कुजी हीरो योजी योशी जावा। भारतीय एयरटेल का न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। सुनील भारती मित्तल इनके चेयरमैन हैं, एम डी सी ई ओ हैं गोपाल मित्तल। जी आर एस ई ने डेवलप किया है fifth and final ship in F P V series और जो इंडियन कोस्ट गार्ड की शिप है कनकलता कनकलता बरुआ उसको आ, क्या है जो फोर्थ एफ पी वी है उसको एक्सपोर्ट कर दिया गया है सेचिलीज कोस्ट गार्ड को। तो जो शिप है वो पचास मीटर लंबी है, साढ़े सात मीटर वाइड है और एक डिस्प्लेसमेंट है तीन सौ आठ टन विद मैक्सिमम स्पीड कितनी है इसकी चौंतीस नॉट, यानी एक नॉट की होते हैं एक पॉइंट पंद्रह माइल्स पर आवर। तो इसकी मोर देन पंद्रह सौ नॉटिकल माइल्स तक ये चल सकती है एक बारी में। तो it should be noted है तो इंडियन कोस्ट गार्ड शिप है Kanaklata Barua was launched in दो अगस्त दो हज़ार उन्नीस at yard two one one seven by Veena Ajay Kumar, wife of secretary defence Ajay Kumar. तो जो ये डिटेल्स हैं ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं कि भी कौन सी शिप है उनको किसको कंपनी को दी है इंडियन कोस्ट गार्ड ने, सेचिलीज कोस्ट गार्ड को। तो ये बनाया है D G R S E ने। तो जी आर एस ई के बारे में जान लेते हैं। जी आर एस ई का हेडक्वार्टर है कोलकाता में और इनके चेयरमैन और एम डी हैं रियल एडमिरल विपिन कुमार सक्सेना, जो कि इंडियन नेवी से रिटायर्ड हैं। तो ह्यूमन हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम जो फ्रेंच एस्ट्रोनॉमर्स हैं उन्होंने बर्थ जो प्लेनेट बर्थ है कि भी एक प्लेनेट कैसे बनता है, कैसे उसकी शुरुआत होती है, उसके बारे में क्या किया है इन्होंने एक साइंस में यानी कि उनकी फ़ोटो वगैरह ली है, कुछ ली है। तो ये आप इंटरनेट पे चेक कर सकते हैं, आप सर्च मार करके कि भी क्या कुछ उनकी फ़ोटो आई है। तो अकॉर्डिंग टू स्टडी जो एस्ट्रोनॉमी एंड एस्ट्रोफिजिकल जर्नी में जर्नल में जो पब्लिश की गई थी, जो एक साइंटिस्ट है ऑब्जर्वेटरी डे पेरिस, जो जो पेरिस साइंटिस्ट एट लेटर्स है, मतलब जो पेरिस में एक फ्रेंच फ्रांस की राजधानी है जो पेरिस, उसमें एक हेडक्वार्टर है, यूनिवर्सिटी इन फ्रांस है। तो उन्होंने एक जो नया प्लेनेट है उसको कैसे बनता है वो, तो उसके बारे में एक डिस्टेंस स्टार कार्ड है ए बी और से क्या पता किया है कि भी देखा है उन्होंने, ऑब्जर्व किया है अपने टेलीस्कोप वगैरह से कि भी कैसे एक प्लेनेट है उसकी शुरुआत होती है। तो उसने फ़ोटोग्राफ वगैरह भी लिए हैं, जो स्फीयर है, स्फीयर टेलीस्कोप है उसके साथ ली है। स्फीयर की फुल फॉर्म होगी spectropolarimeter high contrast exoplanet research.
तो ये एक वेरी लार्ज टेलीस्कोप है on of the European Southern Observatory. ये कहाँ है? ऑब्जर्वेटरी चिले में है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट न्यूज़ है पियरे नुकुरु नुकुरुनजीजा के बारे में, जो कि प्रेसिडेंट रह चुके हैं बुरुंडी के, अभी अभी प्रेजेंट में प्रेसिडेंट थे, उनका देहांत हो गया है पचपन साल की उम्र में। तो जो प्रेसिडेंट है रिपब्लिक ऑफ बुरुंडी के, उनका देहांत हो गया पचपन साल की उम्र में, क्योंकि कार्डियक अरेस्ट आ गया था, दिल का दौरा पड़ गया था। तो ये हॉस्पिटल में थे अभी कारोजी में, ईस्टर्न जो बुरुंडी है वहाँ पे। तो जो गवर्नमेंट ऑफ बुरुंडी है उन्होंने क्या किया, एक सात दिन का शोक सभा शोक शोक उसमें बनाया है और उस सात दिन के लिए देश को भाई एक नेशनल शोक इमरजेंसी होती है एक तरह से कि भी हमारे पूरे देश में शोक मनाया जाएगा सात दिन के लिए। तो वो अनाउंसमेंट करती है गवर्नमेंट ऑफ बुरुंडी ने। जो ये प्रेसिडेंट है वो अठारह दिसंबर उन्नीस सौ चौंसठ को नगोजी प्रोविंस है जो बुरुंडी का, वहाँ पे पैदा हुए थे। और जो उन्होंने अनाउंस किया था कि भी अगस्त में सेप्टेम्बर स्टेप डाउन हो जाएंगे, मतलब अभी अपना पद छोड़ देंगे अगस्त में। और expected to receive a five lakh forty thousand U S dollar around, जो चार करोड़ की अमाउंट इनको मिलने वाली थी रिटायरमेंट के उस पर, जो लग्जरी विला मिलने वाला था, और सुप्रीम गाइड टू पेट्रोटिज्म का इनको एक खिताब भी मिलने वाला। तो जो एवरिस्टे नडाई एवरिस्टे नडाइसिमिए है, उन्होंने प्रेसिडेंट इलेक्शन जीत लिया है मई दो हज़ार बीस को, और वो एक अगस्त में क्या करने वाले थे, प्रेसिडेंट की शपथ लेने वाले थे, इसलिए ये स्टेप डाउन करने वाले थे अगस्त में, क्योंकि जो दूसरा प्राइम प्रेसिडेंट है उनको उन्होंने अपना इलेक्शन जीत लिया है। तो बुरुंडी के बारे में जानते हैं, एक्टिंग प्रेसिडेंट अभी इनके देहांत के बाद कौन हो गया है, पास्कल नयाबेंदा। ये प्रेसिडेंट ऑफ नेशनल जो असेंबली है उसके प्रेसिडेंट है। और जो कैपिटल है इसकी बुरुंडी की वो है बुजुम्बुरा, और करेंसी है बुरुंडियन फ्रैंक। तो thank you friends, आज के लिए इतना ही। आज के लेक्चर में current affairs में इतने ही थे। हम कल पढ़ेंगे अपनी नई current affairs के साथ। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया है तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, thank you very much.